Hathras रेप केस में पीड़ित के परिवार को दूसरे शहर में बसाने और परिवार के सदस्यों को नौकरी देने के लिए इलाहाबाद कोर्ट के आदेश के खिलाफ UP सरकार की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने याचिका खारिज करते हुए कहा कि आपको ऐसी याचिका नहीं दाखिल करनी चाहिए। दरअसल UP सरकार ने अपनी याचिका में कहा था कि परिवार की मांग सिर्फ दिल्ली और गाजियाबाद जैसे शहर में बसने की है और मृतका के बड़े भाई को नौकरी देने की मांग की गई है। इस याचिका की सुनवाई चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच कर रही थी। उन्होंने इस मामले को सुनने के बाद कहा कि UP सरकार को इस तरह की याचिका दाखिल नहीं करनी चाहिए। दरअसल इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राज्य के अधिकारियों को उस वादे का पालन करने को कहा था जो पीड़ित परिवार से किया गया था, जिसके बाद हाईकोर्ट के इस फैसले को UP सरकार ने कोर्ट में चुनौती दी थी। हाईकोर्ट ने कहा कि राज्य के अधिकारियों को उस वादे का पालन करना चाहिए जो सितंबर 2020 में परिवार से किया गया था, जिसमें एक सदस्य को रोजगार देना है और परिवार को दूसरे शहर में बसाने के निर्देश दिए थे। गौरतलब है कि 14 सितंबर 2020 को चंदपा थाना क्षेत्र के बुलगड़ी गांव में कथित तौर पर एक 19 साल की दलित लड़की की बलात्कार के बाद हत्या कर दी गई थी। इस मामले में निचली अदालत ने मार्च के शुरुआती हफ्ते में पूरे केस को सुनने के बाद अपना फैसला सुनाया और अदालत ने चारों आरोपियों को रेप के आरोप से बरी कर दिया। हालांकि इन चारों आरोपियों में से एक आरोपी संदीप को आईपीसी 304 और दलितों से अत्याचार के मामले में दोषी पाते हुए आजीवन कारावास की सजा और पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया गया है।